राम राम। भारत के सबसे तेजी से बढ़ते और अभी कुछ दिनों पहले तक दुनिया में सबसे तेजी से बढ़ती कंपनियों में शामिल। कुछ दिनों तक पहले तक मैं क्यों कह रहा हूं? क्योंकि कुछ दिनों पहले तक अडानी समूह के प्रमुख गौतम अडानी दुनिया के तीसरे सबसे अमीर व्यक्ति थे। लेकिन अमेरिकी रिसर्च फर्म है, फाइनेंशियल रिसर्च फर्म है, उसने एक रिपोर्ट जारी कर दी। करीब 100 पन्नों की रिपोर्ट है और उस रिपोर्ट में अडानी समूह पर, उनकी कंपनियों पर लंबे समय से अनियमितताओं के आरोप लगाए दिए गए। स्टॉक मैनिपुलेशन और बहुत सी ऐसी चीजें उसमें कहा गया कि ओवर वैल्यूड है और जाने क्या क्या बताया गया। अब उसमें कहा गया कि ये 2 साल से जांच चल रही थी। जब ये रिपोर्ट आई तो उस वक्त अडानी एंटरप्राइजेज, अडानी समूह का वो अपना सबसे बड़ा फॉलो ऑन पब्लिक ऑफर लेकर आया था। इस वक्त जिस तरह से अडानी की कंपनियां तेजी से बढ़ रही, उसमें उम्मीद की जा रही थी कि जो एफपीओ है, जो करीब 20,000 करोड़ का है, वो एफपीओ अडानी के लिए, उनके सेंटिमेंट के लिए, उनकी कंपनी की, उनके समूह की बेहतरी के लिए और काम आएगा। लेकिन हुआ उल्टा। HindenburgResearch फर्म की रिपोर्ट ने अडानी के एफपीओ पर ग्रहण लगा दिया। 27 जनवरी को अडानी का यह एफपीओ आया था पहले दिन, और वो 31 जनवरी को बंद होगा। फॉलो ऑन पब्लिक ऑफर यानी एक तय समय है, उसके बीच में लोगों को खरीदना है। और जो अडानी एंटरप्राइजेज एफपीओ था 3112 से 3276 रुपए प्रति यूनिट। अब लेकिन जो शुक्रवार को बाजार बंद हुआ और लगातार 2 दिन की गिरावट रही, उसमें दो हजार सात सौ बासठ रुपए पंद्रह पैसे पर आ गया। अब यह सवाल पूछा जाने लगा कि क्या अडानी समूह अपने इस एफपीओ, जो अडानी एंटरप्राइजेज का एफपीओ है 20,000 करोड़ रुपए का, इसकी कीमत या तारीख में कोई बदलाव करेगा?
Adani की तरफ से जो आया है कि न तो इसकी तारीख में बदलाव होगा ना इसकी कीमत में बदलाव होगा। अब जो मीडिया में चर्चा है वो दो चीजें हैं। पहली, Adani 31 जनवरी के बाद, 31 जनवरी के बाद इसका जवाब देगा। दूसरी, वो आज यानी रविवार 29 जनवरी को भी जवाब दे सकता है, जिससे सोमवार और मंगलवार जो दो दिन एफपीओ के बचे हैं उसमें उसके शेयरों की स्थिति ठीक हो जाए। अभी Adani की तरफ से खुलकर जवाब नहीं आया है, लेकिन Adani इंटरप्राइजेज ने निवेशकों के साथ, अपने लोगों के साथ एक प्रेजेंटेशन दिया है। उस प्रेजेंटेशन का नाम है मिथ्स ऑफ शॉर्ट सेलर। वो Adani पोर्टफोलियो ओवरव्यू के नाम से है, मिथ्स ऑफ शॉर्ट सेलर। इसको कुछ मीडिया हाउसेज ने रिपोर्ट भी किया है, हालांकि बहुत कम रिपोर्ट हुआ है। वो रिपोर्ट मेरे पास भी आई। उस रिपोर्ट में बहुत विस्तार से HindenburgResearch फर्म के सारे जवाब दिए गए। अब ये आज का जागरण का आज का है, ये देखिए, HindenburgResearch की रिपोर्ट के दावों में कोई तथ्य नहीं है, ये Adani समूह ने कहा है। हालांकि अलग-अलग एजेंसियां अलग-अलग हैं, सब एक्टिव हो गई हैं, सब पूछा जा रहा है, लेकिन Adani के ऊपर जितने आरोप HindenburgResearch फर्म ने लगाए, हालांकि बार-बार ये कहा जा रहा है कि HindenburgResearch फर्म जो है वो खुद शॉर्ट सेलर है, इसीलिए जो प्रेजेंटेशन का नाम है वो myths of of myths of short seller ही लिखा हुआ है। और इसमें जो अलग-अलग है इस रिपोर्ट में, कुल 18 पन्नों की रिपोर्ट है ये, उसमें Adani पोर्टफोलियो ओवरव्यू और एग्जीक्यूटिव समरी है, गवर्नेंस का स्टेटस बताया गया है, क्रेडिट का स्टेटस है, लोन अगेंस्ट शेयर स्टेटस है, अकाउंटिंग एंड ऑडिट, ऑडिट स्ट्रक्चर है, क्योंकि इस पे भी सवाल किए गए थे ना कि ऑडिट जो है वो Adani की कंपनियों का एकदम अननोन लोग कर रहे हैं जिनको कुछ नहीं पता है, रेगुलेटरी इंटरफेस और पब्लिक डिस्क्लोजर स्टेटस है। अब इसमें बहुत स्पष्ट तौर पर Adani की तरफ से कहा गया है कि जो 21 सवाल हैं वो खुद Adani पोर्टफोलियो के ओन पब्लिक डिस्क्लोजर हैं और आज से नहीं 2015 से हैं। यानी जो 21 सवाल, जिन सवालों की बात कही जा रही है उसमें से 21 सवाल HindenburgResearch फर्म के जो हैं उसमें से 21 सवाल वो Adani के अपने पब्लिक डिस्क्लोजर क्लोजर से निकले हैं, यानी खुद सार्वजनिक हैं। दूसरा, जो अकाउंटिंग अकाउंटिंग इन्वेस्टिगेशंस की बात है अडानी पोर्टफोलियो के, तो नौ पब्लिक लिस्टेड एंटिटी में से आठ वो बड़ी कंपनी, बड़ी जो ऑडिट कंपनियां हैं, बिग छह, बिग सिक्स ऑडिट कंपनी है, उनके जरिए होती है। जो कहा गया है कि क्या है, तो उसमें उन्होंने बताया है कि hundred of our various companies are rated hundred percent, nearly hundred percent of our EBITDA. अब ये ये जो earning before tax, interest and tax ये है, तो ये भी उन्होंने बताया है। अब जो सेक्टर स्पेसिफिक रेवेन्यू है, कॉस्ट है, कैपेक्स है, उसके बारे में भी बहुत अच्छे से जानकारी दी है। यह भी कहा है गवर्नेंस के लिहाज से कि four of our large companies are in top seven percent of the peer group in emerging market emerging markets और the sector of the world और the sector और द वर्ल्ड. तो ये बहुत डिटेल में उन्होंने बताया है और दरअसल उसमें उन्होंने बताया है कि कैसे वो फ्लैगशिप जो कंपनी है वो इंक्यूबेटर के तौर पर काम करती है, यानी अलग अलग कंपनियों को बढ़ावा देने का काम करती है। वो इनके जो अडानी एंटरप्राइजेज लिमिटेड है, और उसके अंदर अगर देखें तो infrastructure and utility core core portfolio है, प्राइमरी इंडस्ट्री है, इमर्जिंग बी टू सी है। जो इंफ्रास्ट्रक्चर एंड यूटिलिटी में है उसमें एनर्जी एंड यूटिलिटी है, एजीएल रिन्यूएबल है, एटीएल है, एटीजीएल गैस डिस्कॉम है, एपीएल है, अनिल न्यू इंडस्ट्रीज है, अडानी कनेक्स है जो डेटा सेंटर है। जैसे मैं नोएडा में रहता हूं, अभी मैंने आपको बताया था ना कि भारत का सबसे बड़ा डेटा सेंटर वहां शुरू होने जा रहा है, एक ब्लॉक बन गया है, छह ब्लॉक बनने हैं। इसके अलावा ट्रांसपोर्ट लॉजिस्टिक्स में एपीएसईजेड है जिसमें पोर्ट्स एंड लॉजिस्टिक्स है, एनक्यूएक्सटी है और जो एयरपोर्ट्स है और रोड्स है। यानी एक तरह से आप देखें तो ये सारे बिजनेस ऐसे हैं जो हवा हवाई बिजनेस नहीं, उसके बारे में बहुत डिटेल में बताया गया है। मटेरियल्स, मेटल्स एंड माइनिंग, जो सीमेंट है, पीवीसी है, कॉपर एंड एल्यूमिनियम है और माइनिंग सर्विसेज कमर्शियल माइनिंग है। इसके अलावा डायरेक्ट टू कंज्यूमर जो है वो भी है डिजिटल में अभी वो आ रहे हैं, उसका भी बहुत डिटेल बताया हुआ है। क्लाइमेट चेंज को लेकर, रिसोर्स मैनेजमेंट को लेकर, माने सारी चीजों का जवाब उन्होंने दिया है कि क्या अडानी ग्रुप की स्थिति है। लेकिन जो एक सबसे महत्वपूर्ण है कि उन्होंने बाकायदा अपनी रेटिंग्स के बारे में बताया है। तो उन्होंने कहा है कि हमारी नौ में से आठ लिस्टेड कंपनी बिग छह एडिटर हैं। तो अडानी पोर्ट एसईजेड का जैसे डेलाइट, हैसिंग्स एंड सेल्स ये करती है। ऐसे ही अडानी ग्रीन का एसआरबीसी एंड कंपनी है, Dharmesh Parekh and company joint auditor है। डेलाइट ही अडानी ट्रांसमिशन का कर रही है। और देखिए जिस पर एक आरोप है जो HindenburgResearch में है ना कि शाह ढंडारिया एंड कंपनी ये करती है। तो उसमें उन्होंने बताया है कि includes 27 other statutory audit firms like Ernst and Young. उसके अलावा भी उन्होंने बहुत डिटेल में बताया है। तो हो सकता है कि ये जो अभी एक अपने सिर्फ निवेशकों के लिए जारी किया हुआ, आगे इसको अडानी ओपन भी करे, वो आज भी कर सकती है, 31 तारीख के बाद भी कर सकती है। अब ये अडानी समूह के भीतर अडानी के जो मैनेजमेंट है उनके अंदर अभी ये तय नहीं हो पा रहा है कि हम यहीं टिके रहे और उनको भरोसा है कि हमने अपनी बात निवेशकों तक पहुंचा दी है, तो हमें उसमें बहुत ज्यादा चिंता करने की आवश्यकता नहीं है। अब वो बहुत साफ साफ कहते हैं कि हिंडनबर्ग ने नवासी क्वेश्चन कुल पूछे हैं, उसमें से क्वेश्चन नंबर एक, दो, तीन, पांच, छह, सात, उन्नीस, बीस, इक्कीस, सत्ताईस, अट्ठाईस, उनतीस, बासठ, तिरसठ, चौसठ और बहत्तर, चौहत्तर, पचहत्तर, सतहत्तर, अठहत्तर, उन्यासी, ये कह रहे हैं कि ये जो पूछा है ये डीआरआई और कोर्ट केसेज का मसला है। 21 ऐसे मसले हैं जो अलग अलग समय पर वैसे ही आए हैं पब्लिक डोमेन में। उसके अलावा जो उन्होंने कहा है उसका उन्होंने सबका अलग अलग जवाब दिया हुआ है। सवाल ये कि अडानी ने ये जो मिथ्स ऑफ शॉर्ट सेलर ये प्रेजेंटेशन प्रस्तुत की है, क्या इसके बाद उसको ये भरोसा है, ये दम है कि अडानी का एफपीओ मंडे और ट्यूसडे को बेहतर कर जाएगा? जो बीस हजार करोड़ का एफपीओ है वो उनकी साख के साथ खरीदा जाएगा? ये सबसे बड़ा सवाल है, क्योंकि इस एफपीओ के साथ भारतीय शेयर बाजार, एलआईसी जैसी कंपनियां, जो खुदरा निवेशक हैं और उस सब के साथ अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर भारतीय अर्थव्यवस्था की भी प्रतिष्ठा जुड़ी हुई है। मैं ये कतई नहीं कह रहा कि इसका मतलब ये कि अडानी या कोई भी कंपनी गलत करे तो उसके साथ खड़ा होना चाहिए, बिल्कुल नहीं खड़ा होना चाहिए। और उसके लिए भारत की जो रेगुलेटरी इकाइयां हैं वो बहुत नियामक प्राधिकरण, वो बड़े मजबूत हैं, बड़े अच्छे से काम करते हैं। सेबी भी इसकी जांच करेगा, सब कुछ करेगा। लेकिन सवाल तो यही है कि क्या जो अडानी समूह पर हमला है इसके पीछे बहुत कुछ सोची समझी है? ये सबसे बड़ा सवाल है। और इसमें जो हम देख पा रहे हैं बहुत साफ साफ लिखा हुआ है। और हम जब उसमें जाते हैं कि एसबीआई ने क्या कहा है, तो ये रिपोर्ट है, मनी कंट्रोल डॉट कॉम की रिपोर्ट है। SBI says not concern about Adani group's debt serviceability, यानी वो इसको लेकर कतई चिंतित नहीं है कि जो कर्ज है वो वापस नहीं आ पाएगा।
सोमवार से पहले एसबीआई की तरफ से आना, जो देश का सबसे बड़ा सरकारी बैंक है, ये बड़ा महत्वपूर्ण है। और ज्यादातर जब हम उसमें देखते हैं तो ये बहुत साफ दिखता है कि ये रिपोर्ट, उसके मंशा, उसकी बहुत सी चीजों पर मैंने पिछली वीडियो रिपोर्ट में बात की थी। ये रिपोर्ट आपको स्पष्ट करती है कि Adani का पक्ष क्या है, ये भी जानना जरूरी हो सकता है कि उनकी तरफ से प्रेस कॉन्फ्रेंस हो या कुछ और हो, तो उसकी भी बात मैं अवश्य करूंगा। क्योंकि एक बात मैं आपसे कहता हूं ना कि सार्थक सकारात्मक राष्ट्रीय विमर्श का मतलब सिर्फ राजनीति नहीं है। इसीलिए मैं हमेशा इकोनॉमी की बात करता हूं। और ये दुनिया में कोई देश ऐसा नहीं जिसकी कंपनियां बड़ी नहीं हुई हो, देश बड़ा हो गया हो। अमेरिका हो, यूरोप हो, जापान हो, दक्षिण कोरिया हो या चाइना हो, भारत की कंपनियां बड़ी हो रही हैं, भारत की अर्थव्यवस्था बड़ी हो रही है, ऐसे में अंतर्राष्ट्रीय साजिशें भी बढ़ती हैं। लेकिन इसके बावजूद मैं कहूंगा कि अगर Adani समूह ने कोई गलती की है, उनके ऊपर कोई आरोप है, तो उनकी जांच होनी चाहिए और अगर अगर गलती पाई जाए तो उस पर कार्रवाई भी होनी चाहिए। लेकिन इसके आधार पर शेयर बाजार में जिस तरह का खेल हुआ, ये नहीं होना चाहिए। Adani को आप तीसरे से सातवें पे नहीं धकेल रहे हैं, देश को भी धकेला जा रहा है, लाखों निवेशक भी फंसे हुए हैं, ये भी ध्यान में रखना जरूरी है। बहुत बहुत धन्यवाद।